और इसके बड़ी ख़बर और एक बड़ी चिंता जना ख़बर आ रही है बारिश के कारण उत्तरकाशी और गंगोत्री मार्ग जो है वो ध्वस्त हो गया है और बाबा रामदेव समेट तकरीबन चार सो बच्चे वहाँ पर फसे हुए हैं रास्ता बंद होने के कारण योग गुरू बाबा रामदेव और उनके साथ गए करीब चार सो लोग समेट सैकलो बच्चे रास्ते में फस गए हैं तेज बारिश जारी है ऐसे में प्रशासन को काफी परेशानी हो रही है जानकारी के मताबिक बारिश के कारण कई जगों से सड़क के हिस्से गायब हो गए हैं उत्राखंड आपदा प्रबंदन सेल और पुलिस का कहना है कि उन्होंने इस ओर बाबा को आगे नहीं बढ़ने की चेतावनी दे दी है पुलिस ने कहा है कि रोक के बाद भी अगर वे में मलबा सड़क पर आ जाने से रास्ता बंद हो गया है रुद्र प्रयाग के दारनात मार्ग पर रुद्र प्रयाग से सोन प्रयाग तक भारी बारिश के कारण दस जगों पर मार्ग शती गरस्त होने की खबर है इस वत की बड़ी खबर अपने दर्शकों को दे दे ये लोगों की बात हो रही है जिसमें बच्चे भी मौजूद हैं वो रास्ते में ही फस गए हैं तेज बारिश जारी है प्रशासन को काफी परिशानी हो रही है बाबा रामदेव को ये चेता दिया गया है कि अब आप आगे ना बढ़े कई जगे से सडक के हिस्से गायब हुगे उत्राखंड आपदा प्रबंदन सेल और पुलिस का कहना है कि उन्होंने इस और बाबा को आगे नहीं बढ़ने की चेताब नी दिये है इस वक्त की ये बड़ी खबर खबर ये भी है कि जोशी मट समेट चमोली में भी मंगलवाराच से भारी बारिश जारी है बारिश के का पर मार्ग शतिकरस्त होने की भी खबर है इस वक्त की बड़ी खबर आपके सामने उत्राखन के डीजीपी ने दिया है बयान बच्चों को कुछ हुआ को कुछ हुआ तो होगी कारवाई रामदेव पर कारवाई की बात कहिए ये बड़ी खबर आ रही है रोकने के बावजू चले गए थे बाबा ये उत्राखन के डीजीपी ने कहा है